डीप फोकस में खबर के परसारन के बाद एक बार फिर इसका असर देखा गया। बोकारो जीले के बोकारो थर्मल इस्थित कारमेल इसकूल हिंदी मिडियम में एक नवी कच्छा का छात्र करन कुमार के साथ शिक्छक द्वारा कलाई में मोली धागा बानने के कारन उनके साथ जो दुर्वेवहार किया गया था एवं मोली धागा को कैची से काट दिया गया था। इस मामले को लेकर बिरोध जताया गया। इस घटना को हिंदू बिरोधी बताते हुए आरोपी सिक्छक अमित कुमार के खिलाप कारवाई करने की मांग हुई जिसके बाद बिद्दालय प्रबंदन की ओर से आरोपी सिक्छक को निलंबित कर दिया गया। क्लास लीडर बोली कि धागा खुणले के लिए और हम नहीं खोले। सब्सक्राइब करने करने रहते हम बोले सिष्टर के पास चली बोले हम को सिष्टर के पास नहीं जाई और मारने लगे। सब बच्चा पहन के आता लें सब का कटवा दिया गया। उसी दिन नहीं बहुत पहले ही सब के साथ इसा होता है। आपको खराब लगा। अधी क्या बोली मैं जाए बोली है साब नहीं होगा और मतलब टीचर का सस्पेंटर हो जाए। इस मोके पर वहाँ पर मोजिद विश्व हिंदू परिसद के धनबाद जौन के विभागिया मंत्री बिने कुमार ने बताया कि कॉर्मेल इसकुल परबंदन के यह जो मामला या बेहद ही निंदनिया है। इसी कलाई में मोली धागा पहनने के कारण छात्र के साथ दुर्बेवहार किया जाना यह बेहद गलत संकेत है। सबसे पहले तो अपने गलती को स्विकारा। लोग बच्चों के लिए सारा तैय कर रखा है। और अपने लिए क्या तैय कर रखा है। इतना बड़ा बड़ा आप लोग शायोत और क्रोस लगरा सारा लटका हुआ है। कोई जावाब नहीं मिला। लेकिन करन के विशह में यह बात आश्वासन को रूप में मिला। आगले वो जो शिक्षक थे अमित लकडा। उनको लोगने ने ततकाल सस्पेंड किया है। और आगे से करन के साथ कोई दुरभावना बिद्याले परबंदन नहीं रखेगा। यह रिटेन में अपने को मिला है। इस कारण से अभी तक तो मैं संतुष्ट हूँ लेकिन इस तरह का दुरभावना जो अपने को इस तरह के हमारे समाज के परति रखते हैं। उससे मैं संतुष्ट नहीं हूँ। मामले को लेकर बिद्याले के प्राचारिया ने खुद सामने आकर माफी मांग ली है। आट यहां मारे के साथ जो भी समस्याएं थी, उसका समाधान करने के लिए मैंने उनके माता-पिता और भिभावलों से मिला। समस्या का समाधान हो चुका है, फिलए टीचर को सस्पेंट कर दिया गया है और विभावलों क्ारिया की जा रहे है। इस तरह से रख्षा सुत्र को कटवाना क्या आप सही मानती है? जो भी है वो तो अच्छी बात नहीं है विभागे प्रभन कारिनी समीति के से मैं माफ्य मानती है